पासवान वोट किसी की बपौती संपत्ति नहीं है। योद्धा तैयार है रणभूमि में उतरने के लिए, बस वक्त की बात है। हाजीपुर से समझौता नहीं होगा।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पुराने का भी स्वागत करते हैं, नए का भी। ये माहौल में जो व्यक्ति अपने लीक से हटेंगे, डूबती हुई नाव में बैठेंगे, तो वो भी अपना भविष्य जानते हैं कि क्या होगा।
बीजेपी का ये चरित्र रहा है, मतलब निकल गया तो पहचानते नहीं। अभी एनडीए में सिर्फ फुटव्वल होना बाकी है।
pashupati kumar paras ने केंद्रीय कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया है और इस्तीफे के बाद बिहार में सियासत पूरा गर्म हो गई है। बयान आया है, पासवान वोट किसी की बपौती नहीं है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। बड़ी खबर है क्योंकि जिस तरह से केंद्रीय कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया pashupati kumar paras ने, उसके बाद बिहार में सियासत गर्म हो गई है, सियासी बयानबाजी तेज हो गई है। और आगे अब जिस तरह से चर्चा है कि pashupati kumar paras एनडीए से बाहर होकर महागठबंधन खेमे में जाएंगे, यानी इंडिया गठबंधन के साथ जाएंगे, ये चर्चा तेज है। और इस बीच सियासी बयानबाजियां भी तेज हो गई हैं। तो सबसे पहले आपको वो बयान सुनवाते हैं जो pashupati kumar paras की पार्टी RLJP की, की तरफ से आया है, जो उनकी प्रवक्ता हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी की देवजानी मित्रा क्या कुछ कह रही हैं, सुन लीजिए आप।
आज हमारे मंत्री जी ने इस्तीफा दे दिया। डेफिनेटली ये बहुत अच्छा स्टेप है और हम लोग ये बता दें कि फाइनली ऑफिशियली ये डिक्लेयर हो गया कि हम लोग एनडीए के साथ नहीं है, हम लोग एनडीए के खेमे से बाहर हैं और रास्ता बहुत साफ है, बहुत क्लियर है। हम लोग जो पहले भी कहे थे फिर दोबारा बोल रहे हैं, कोई भी समझौता कहीं से भी नहीं होगा हाजीपुर तथा अन्य जगहों के साथ। हम लोग चुनाव लड़ेंगे और ये साबित भी करेंगे कि हमारे पास कितना जनाधार है। और दूसरी बात, पासवान वोट किसी की बपौती संपत्ति नहीं है, तो हमारे पास कितने लोग हैं और कितने लोग चाहते हैं हमारे मंत्री जी चुनाव लड़े, वो हम लोग लड़ के दिखाएंगे। किसी भी हाल में रणभूमि छोड़ के भागने वालों में से नहीं है। आगे क्या होगा, किस ढंग से रणनीति तैयार होगी, आज या कल में हमारे मंत्री जी द्वारा आप सबको बताया जाएगा। लेकिन इतना मैं ज़रूर आपको बता देना चाहती हूँ, योद्धा तैयार हैं रणभूमि में उतरने के लिए, बस वक्त की बात है। और किसी भी हाल में हाजीपुर से समझौता नहीं होगा, ना पहले था ना अभी होगा।
तो सुना आपने कि वो कह रही हैं कि हाजीपुर तो किसी कीमत पर नहीं छोड़ेंगे pashupati paras, चुनाव तो वहां से लड़ेंगे ही, पासवान वोट किसी की बपौती नहीं है। तो चिराग पासवान पर हमला बोल दिया है RLJP ने और कह दिया है कि pashupati kumar paras का जो फैसला है चुनाव लड़ने का हाजीपुर से, वो तो लड़ेंगे ही। और कहीं ना कहीं जिस तरह से आगे के संकेत उन्होंने दे दिए हैं कि जिस बात चल रही है अभी अंदर खाने में इंडिया गठबंधन से, तो ऐसी स्थिति में आगे अभी बहुत कुछ देखने को मिलेगा। तो इस तरफ से जहां एक तरफ बता दिया पार्टी ने कि चुनाव लड़ेंगे वो और पासवान वोट जो है किसी की बपौती नहीं है, तो ऐसी स्थिति में अब जो है एनडीए की तरफ से, बीजेपी की तरफ से Bihar के डिप्टी सीएम ने जो बातें कही हैं वो भी आपको सुनवा देते हैं। क्या कुछ कह रहे हैं विजय सिन्हा, सुन लीजिए आप।
देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने पशुपति बाबू को कितना सम्मान दिया है, लंबे समय तक कैबिनेट में मिनिस्टर रहे हैं और जब उन्हीं के भतीजे का, जिसका हक भी बनता था, उनके पिताजी के जाने के बाद उत्तराधिकारी थे, उनको छोड़ के इनको सम्मान मिलते रहा और उसके बाद जब उसको नए लोगों को अवसर मिल रहा है तो इनको आशीर्वाद देना चाहिए और मिल कर करके आगे बढ़ाना चाहिए और इनका भी सम्मान होगा। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पुराने का भी स्वागत करते हैं, नए का भी अभिनंदन करते हैं, पुराने को सम्मान भी देते हैं और भारतीय जनता पार्टी सबको लेके चलती है और भारतीय जनता पार्टी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सबका भविष्य सुरक्षित है और सबका भविष्य सुंदर और बेहतर है। ये माहौल में जो व्यक्ति अपने लीक से हटेंगे, डूबती हुई नाव में बैठेंगे, तो वो भी अपना भविष्य जानते हैं कि क्या होगा। और युग बदलता है, जनरेशन बदलती है, तो लोगों को उसके साथ एडजस्ट भी करना चाहिए।
तो सुना आपने कि विजय सिन्हा क्या कह रहे हैं। विजय सिन्हा कह रहे हैं कि बीजेपी ने pashupati paras को बहुत सम्मान दिया, केंद्र में मंत्री बनाया, अब मौका है pashupati kumar paras को भतीजे को आशीर्वाद देना चाहिए, यानी चिराग पासवान को अपना आशीर्वाद देना चाहिए, ये कह रहे हैं विजय सिन्हा। तो विजय सिन्हा तो कह रहे हैं, और दूसरी तरफ RJD जो है, RJD इस पूरे मसले पर बड़ा वार कर रही है सत्ता पक्ष पर और बीजेपी पर और एनडीए पर, और क्या कुछ कह रहे हैं मृत्युंजय तिवारी, ये भी सुन लीजिए आप।
देखिए, उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दिया, ये तो होना ही था। बीजेपी का ये चरित्र रहा है, मतलब निकल गया तो पहचानते नहीं, यूज एंड थ्रो। पहले श्री चिराग पासवान जी के साथ धोखा किया, अब श्री pashupati paras जी के साथ धोखा किया है। अभी एनडीए में सीट बंटवारा भले फाइनल हो गया हो, लेकिन सहयोगी दलों के अंदर नाराजगी की खबरें आ रही हैं। श्री उपेंद्र कुशवाहा जी को, आदरणीय मांझी जी को एक एक सीट देकर सलटा दिया गया है, उनकी भी नाराजगी की खबरें हैं। अभी एनडीए में सिर्फ फुटव्वल होना बाकी है, वो दिख रहा है, होना है, तो आगे आगे देखिए होता है कि।
तो RJD ने कह दिया है कि जिस तरह से उनके साथ व्यवहार किया गया वो गलत है। पहले चिराग पासवान के साथ भी ऐसा ही किया गया था, अब उनके चाचा pashupati paras के साथ किया जा रहा है। तो कहीं ना कहीं RJD ने पासा फेंक दिया है चिराग पासवान और उनके चाचा के लिए। चिराग पासवान तो खैर वहां सेट हैं एनडीए में, लेकिन उनके चाचा के लिए जरूर RJD की तरफ से पासा फेंक दिया गया है।
और जो जेडीयू की तरफ से, दरअसल जेडीयू पे आरोप लग रहा है कि जेडीयू ने ही तोड़ा था चाचा भतीजे को, तो ऐसी स्थिति में जेडीयू की तरफ से भी बयान आया है। जेडीयू के जो प्रवक्ता है नीरज कुमार क्या कुछ कह रहे हैं, सुन लीजिए आप।
एनडीए में सीटों का बंटवारा भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने घटक दलों से संवाद स्थापित किया और वैसे दौर में जो माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में लंबे अरसे तक केंद्रीय मंत्री के रूप में माननीय pashupati paras जी ने अपनी सेवा दी, अब उन्होंने इस्तीफा देने का फैसला लिया है। यह उनकी पार्टी का फैसला है, उनका फैसला है, लेकिन हमारी उम्मीद यह है कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद में आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने जो सम्मान दिया, तो हम समझते हैं कि उस सम्मान का राजनीतिक कर्ज के रूप में निश्चित रूप Paras जी को उस कर्ज की अदायगी करना चाहिए, जिसकी अपेक्षा Bihar की जनता भी करती है।
तो सुन लिया कि नीरज कुमार क्या कुछ कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि लंबे अरसे तक उन्होंने मंत्रिमंडल में उन्हें जगह मिली, अब उन्हें इसका सम्मान देना चाहिए और राजनीतिक कर्ज जो है, पीएम मोदी का कर्ज है उनके ऊपर, वो राजनीतिक कर्ज उन्हें चुकाना चाहिए। तो नसीहत देते दिख रहे हैं जेडीयू के नेता। तो ऐसी स्थिति में Bihar की सियासत में अभी काफी कुछ होना बाकी है, क्योंकि जिस तरह से pashupati paras ने एनडीए को झटका दिया है, एनडीए में Bihar में अगर कहें तो पहली टूट हो गई है और pashupati kumar paras एनडीए से छोड़ चुके हैं, मंत्रिमंडल से इस्तीफा उन्होंने दे दिया है। तो अब आगे क्या होगा बड़ा सवाल है। और जिस तरह से अब सियासी उठापटक भी तेज हो गई है और अब जिस तरह से बीजेपी ने, एनडीए ने सीटों का ऐलान कर दिया है, सीट शेयरिंग कर लिया है, हालांकि कैंडिडेट का ऐलान बाकी है, लेकिन वही दूसरी तरफ अभी महागठबंधन के सीट शेयरिंग का इंतजार भी है। तो शायद pashupati kumar paras जाएंगे तो ये सीट शेयरिंग का फॉर्मूला सेट हो जाएगा। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।